कि कैसे हो सब सब बढ़िया सब के जीवन में वही अपना पॉड्कास्ट चल रहा था मॉलीकिलर जेन्टिक्स का अगर में को थोड़ा ऐसा याद है हां तो अपनलोग डिन रेप्लिकेशन तक आ गए तो मेरे साब से अब अगली चीज जो आपके पास है ना वह आपने सुन रख आ है ट्रांस्क्रिपशन दो ड्ना से डिना बनाया डि इन, अब अपनलोग क्या रइंगे ट्रांस्क्रिप्शन क्या करेंग के चीजओ ळिए ace SH STA can बनने की process copy क्या कहते है transcription अगर definition की बात करें तो inside लिखती copying of information from DNA in form of RNA is called transcription location की बात करने तो prokret में होता है chikoo cytoplasm में, ukret में होता है nucleus में अब कुछ basic चीज़ों होती है दोखो मेरी पहले धान से बात समझना आपके पास DNA में दो तरीके के parts होता है एक होता है coding DNA एक होता है non-coding DNA इसको तो मैंसे समझो एक है uchromatin एक है heterochromatin अच्छा मतब दो strengths है DNA में हाँ साथ दो strengths है कुछ part contain करेगी coding वाला part और कुछ part contain करेगी non-coding वाला part ठीक है जो coding वाला part होता है न DNA में उसको वो code करेगा जिसमें आपके पास mRNA बनेगा और जिसको वो code नहीं करता है उससे अपन क्या कहते है चीकू non-coding part कौन सा part non-coding part याद रखिएगा replication में पहले ध्यान से सुन लैना मैंने क्या बोला है replication जो होता है वो coding का भी होता है non-coding का भी होता है replication मतलब DNA से DNA बनने की जो प्रतिक रिया है वो coding वाले part का भी होगा और non-coding का भी लेकिन transcription हमेशा coding वाले part का होता है मैंने क्या बोला DNA के पास दोनों चीज़ें है coding भी और non-coding भी जब DNA से DNA बनाओगे तो coding non-coding दोनों को आप लोग वो replicate कर दोगे लेकिन जब आप लोग transcription करेंगे तब आप लोग किसको जादा focus किया जाता है coding वाले पार्ट को किसको focus किया जाता है coding वाले पार्ट को अब होता क्या है DNA के पास दो strands होती है एक 3-डेश से 5-डेश और एक होती 5-डेश से 3-डेश सब जानते हैं सर 3-डेश से 5-डेश वाली जो strand होती उसको वोलते है template strand कौनसी template strand इस template strand पे अपन base pairs को देखेंगे और क्या बना देंगे एक नया RNA और RNA बनेगा किस direction में 5-3 क्यों क्योंकि जित्ते भी polymerase होते हैं वो किस direction में context ही काम करते हैं चीकू 5-3 याद इत्ता रखिएगा आपके पास DNA में होते है adenine, thymine, guanine, cytosin हाँ सर आपके पास RNA में कौन आ जाएगा thymine की जगे युरासल मतलब adenine, युरासल, guanine, cytosin ये सब सिंपल सी बात है अब सवाल NCRT आप सब पहली पूछती गया है कि दौनों strengths जो DNA की है क्या वो transcription सो कर सकती है तो देखो वही है अगर आपके पास DNA मैं आपके पास DNA DNA होता बिलकुल होता सब अगर मैंने इस DNA की डौनों template से RNA बना दिया तो आपके पास double-stranded RNA बन जाएगा बिलकुल अगर डौनों strengths के DNA मैं आपके तुम सुना DNA double-stranded है अगर डौनों ही को अपने template तरह यूस किया और आपने RNA को code कर दिया तो आपके पास क्या होगा सेम टाइम पे दोनों RNA बनेंगे और इन RNA के बीच में क्या हो जाएगी complimentary complimentary मतलब double-stranded RNA बना देंगे दोनों देखेंगे क्या होते भाई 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 तो है एक के पास DNA एक के पास यूरासिल double-stranded RNA को protein synthesis करने नहीं देता अच्छा तो अगर मान लो सेम टाइम पे आपने transcription कराया DNA की दोनों strands का तो ऐसी condition में ट क्या बन जागा चीकू double-stranded RNA अब दूसरी बात आती है चलो भाई या दोनों strand का जो दोनों strand जो है उनको अपन synthesis करते है आ रेने को different time पे अगर different time पे अगर होगे तो भाई साब पूरा gene expression complicated हो जाएगा कैसे भाई या अगर different time पे किया तो एक ने transition करके protein 1 बनाया दूसरी strand ने transition करके protein 2 बनाया तो एक आप खुश सोचो दो protein अलग-अलग बन जाएगे और यह सिर्फ पूरा आपके पास complete में बनाया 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 पूर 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 एक्स्प्रेशन वाला मशीनरी में बनाया protein synthesis की मशीनरी तो आपके पास आता क्या concept आता है transcriptional unit का अब जे कहना नहीं चीज बता दी उसे कहेंगे structural gene और जहां पर खतम कर दोगे उसे कहोगे terminator क्या कहोगे terminator मैंने क्या बोला promoter structural gene और last में कहन है terminator ठीक है अब promoter वाला जो region होता है हलो कौन सा region promoter वाला promoter वाला region आपके पास present होगा अब उसके बीच में कौन होगे structural gene और last में कौन होगा terminator अब जो template strand है मेरी बास सुनने ना जो template strand है वो हमेशा कहां से रहीगी dn3-5-5-3 3-5 क्यों रहीगी 3-5 तो कि जितने भी polymerase है वो नए नया आ रहे नहीं या फिर dn3 का इस direction strand ठीक है तो वोई कुछ नहीं करना आपनको आपनको 3-5-5-5 वाली जो strand है जिस पे structural gene present है उनके देशेस को देखना है और नया क्या बना देना है चीकू RN है अब NCRD एक online लिखती upstream और downstream के बारे में तो देखो NCRD कहती है by convention ऐसा माना गया है कि जो promoter और terminator की location है वो अपनको coding strand से देखनी कैसे strand से देखनी चीकू coding जे sir coding क्या होता है अभी तो आपने non-coding बताई थी अरे तो non-coding के जो opposite 5 से 3 बचेगी उसको अपन क्या कहते है coding तो वो ऐसा कहती है कि promoter जो है वो locate होता है 5 dash and upstream of the coding strand मलब coding strand के left side में 5 dash वाली जो reason होगा वहापे कौन present होता है promoter और coding के right side 3 dash वाली side पे आपके पास कौन present होता है terminator यह मलब एक ncd में लिखा हुआ है और एक बास सवाल भी पूछा है upstream और downstream का तो वह याद रखिएगा अब क्या-क्या steps होती है transcription में पहली चीज initiation दूसरी elongation तीसी termination है सर अरे कुछ नहीं पहले start करोगे तो initiation फिर elongate करोगे तो elongation और last में कोना जाएगा आपके पास termination अब इसमें main चीज यह क्या है आप यह सब studies किस पर करी गई थी prokaryote और sr-shagulay sr-shagulay पर अपन ने study करी थी initiation step में आपके पास एक factor होता है जैसे हम बोलते है sigma factor कौन सा factor sigma factor sigma factor RNA polymerase को recognize करेगा हम बना bind करेगा और जैसी वो bind करेगा तो आपके पास RNA बनना स्टार्ट हो जाएगा elongation वाली step में और जो नया RNA बनेगा वो 5 से 3 है 3 से 5 सर 5 से 3 last step का अब इसको terminate करना है ऐसा थोड़ी है कि पूरे DNA कोई टॉल दो गया कुछ specific segment को तो अपन लोग टॉलेंगे transcription करेंगे तो महाँ पर terminate करने के लिए आता row factor कौन सा factor row factor और row factor जैसे ही आएगा मतलब termination हो गया मतलब जितना भी RNA बनना था वो पूरा बन जाएगा अच्छा अब देखो वैसे तो एक box होता है Tata box Pribno box Ognos box यह NCID दो बहुत पहले हट चुके हैं लेकिन मेजदा कॉलम में उसने Tata box पूछ लिया था वैसे तो मेजदा कॉलम आप कर सकते हो वो मतलब option skip करके या वो skip नहीं eliminate करके वो हो जाता है लेकिन फिर आप सुन लो pro carot के अंदर 10 nitrogen base पहले from the initiation point हाँ वहाँ पे 6 base pair का TATAT Tata 80 Tata 80 box present होता है जिसको अपन बोलते है Privno box और U-carot के अंदर आपके पास 7 base pair का क्या होता है Tata box TATAT Tata box इसको अपन बोलते है hogness box तो मैं बोल क्या रहा हूँ sigma factor जो है अगर अगर अपन pro carot की बात करें initiation जहां से start होगा उसके 10 nitrogen base पहले पीछे उसके 10 nitrogen base पहले पीछे 6 base pair का एक Tata box होता है एक Privno box होता है TATAT Privno box जिसको अपन कहते हैं और U-carot के अंदर 7 base pair का आपके पास Tata box या फिर hogness box होता है बलाँ वहाँ से recognize किया जाता है कि हाँ यहाँ से पनको transcription start करना है sigma factor bind करेगा RNA polymerase से promoter वाली site पे और आपके पास नया क्या बनना start हो जाएगा mRNA अब mRNA को terminate करना है तो termination वाले के लिए कौन सा factor आ जाता है चीकू row factor यह जब पूरी process चल रही होती है तो यह इसको अपन बोते है transcription bubble कौन सा bubble transcription bubble उसने पहला option दिया था helicase और maximum बच्चों ने पता helicase लगाया था भाया helicase हड़न बोन तोडने के लिए DNA replication में आता था ना कि transcription में transcription में main enzyme कौन सा है DNA dependent RNA polymerase वो ही आएगा और वो ही आपके पास क्या बना के चला जाएगा RNA RNA कित्ते प्रकार के होते है तीन एक होता आपके पास RNA एक होता है TRN और एक होता MRN आप सब जानते हैं सबसे जादा कौन होता body में R कौन जादा सबसे जादा stable होता सर obviously R क्या ribosome की unit बनाता है बिल्कुल सर RNA बनाता और दोनों राइबोजोम की unit को जोडने के लिए कौन सा मिनरल चाहिए सर मेगनीशम प्लस टू चाहिए रहे क्या मेगनीशम प्लस टू चाहिए नहीं चाहिए किसको अड़ेप्टर RNA कहते है सर TRN को कौन सॉलिबल होता है सर TRN सिंजर RNA आप जानते ही है मेच्चोर RNA या प्रॉसेस RNA इसके नाम होते है हाँ सर अब देखो होता क्या अपन ने DNA से क्या बनाया चिकू RNA अब अगर M RNA बनाया है ना तो M RNA में कुछ गंदिगी होती है अच्छा UK root के अंदर जो M RNA बनता उसके अंदर कुछ गंदिगी होती है उस गंदिगी को कहते है Introns मतलब कुछ पाट होता है Coding कुछ पाट होता है Non-Coding तो जो Non-Coding वाला पाट है उसे हमारी body क्या चाहती है कि जो Non-Coding वाला पाट है इसको हटाओ अच्छा तो हम लोग करते Post-Transcriptional Modification PTM करते है Post-Transcriptional Modification जिसे हम प्यार से कहते है Splicing क्या कहते हैं चीकू Splicing और ये भी कहाँ पे होता है Nucleus में कहाँ पे होगा Nucleus में Procreate or Eukerate? Sir Eukerate obviously अच्छा अब देखाओ कर अपन इसकी बात करें तो Splicing कराने के लिए पहले इती सी आप बात समझो DNA से जब आपने RNA बनाया तो ये RNA गंदा था उस RNA को एक कहते हैं HN RNA Heterogeneous Nuclear RNA तो हम क्या चाहेंगे? इसमें दो पार्ट होते हैं Exons and Introns Exons को कहते हैं Coding Part Introns को कहते हैं Non-Coding Part हम करेंगे कुछ नहीं Introns को निकाल देंगे Exons को रख लेंगे तो दो process होती है एक होती है Capping एक होती है Tailing और फिर हम स्प्लाइसिंग कर देते हैं Capping में हम कुछ नहीं करते हैं जो 5-डेश वाला end होता है उसमें हम अपन लोग 7-Methyl-Guinosin-Tri-Phosphate को add कर देते हैं कहाँ पर 5 पर 3 पर 5 पर process का नाम क्या है Capping क्या है Capping दूसरी step होती है Tailing तो Tailing वाली step पर अपन लोग बहुत सारे A का बोले अब में बहुत सारे Adenylate Adenylic Acid को जोड़ देते हैं 200-300 Residues अपन Poly Adenylate के जोड़ते है Adenylic Acid के Process का नाम क्या है Tailing फिर आपके पास आते हैं Snubs का हो दिए भाई सब जी Snubs अभे कुछ नहीं Small Nuclear Rhybon Nuclear Protein जो आपन के पास जो Introns होने Cut कर देंगे और आपके पास सिर्फ क्या बचेगा Exons और Exons जब बचते हैं उसी को अपन कहते हैं Mature RNN Messenger RNN या फिर Processed RNN कौन कौन से RNN Mature RNN Processed RNN या फिर भई मतलब भई Mature RNN बन गया Messenger RNN आपके पास अच्छा अब उसके बाद अगर अपन उसकी बाद करें ये तो आपने बना दिया MRN Process का नाम Transcription क्या RRN और TRN भी बनते हैं अब जित्ते भी प्रोक्रेट्स होते हैं उनके अंदर 70S है हाँ 20-20 मैनस कर दो 70 में से 20 गया किता 50 और 30 तो 50 वो होती है लार्ज यूनिट 30 होती ही स्मॉल यूनिट बिल्कुल सर 50S के भी अंदर यूनिट्स होती है 5S और 23S RNN की हाँ और जो स्मॉल वाली है 30S उसमें आपके पास 16S RNN होता है अगर अपन 80S की बात करें जो यू क्रोट्स की बाड़ी में मिलता है वैसे तो यू क्रोट्स में 80-70 दोनों मिलता है लेकिन 80S जो आ रहा रहा रहने होगा यह भी राइवर्जों की बनाएगा यूनिट बनाएगा कर दो 20-20 माइनस एक आएगा 60S दूसरा आएगा 40S 60S में आपके पास होता है 5S RNN 5.8S RNN और 28S RNN 40S में आपके पास सिर्फ कौन सा होता है 18S RNN यह याद रखिएगा यह आपके पास किसकी बात अपन कर रहे थे आर आरेने की अब लास्ट चीज जो आती है आपके पास वो होती है कौन से आरेने TRN की अब TRN को अपन-soluble आरेने कहते थे हाँ एड़ेप्टर आरेने कहते थे बिल्कुल कहते थे सर अब पता NCRI लिख थे यह कि उन्होंने बोला कि भाई साइब ड़ेखो आपन के पास जो MRN बना उसके उपर होते है कोडाउंस ठीक होते है और कोडाउंस को मैं डरेक्ली प्रोटीन नहीं कोडाउंस से मैं डरेक्ली प्रोटीन नहीं बना सकता अच्छा मुझे कुछ बीच में चाहिए, तो बीच में चाहिए, जी चीज चाहिए, उसका अबन बोलता है, अड़ेप्टर हाइपोथेसिस, बलब टी आरेने की हाइपोथेसिस, उन्होंने बुला कुछ आपके पास ऐसे मॉलिक्यूल्स होता है, जिनने टी आरेने अपन कहत य ाचेयलो चाहिए, इसमें बहुत सारे लूपस कुछ पंकशूल्स होता है, इसको सिकन्डरी पहुत है फिर आपके पास फंक्शनल्स स्ट्रक्चर्थ जो होता है, जो तर्शली स्ट्च्चिर होता है, जो कि निवर्टेड ल शेप का हहोता है अच्छा ऑनव अपन अच् comparison वैसे तो comparison नहीं करना चाहिए कभी भी आप समत रहो विकार चाहिए होती comparison तो प्रोक्रियोट और यूक्रियोट सेल के अगर comparison के अगर अगर अपन बात करें transcription और translation प्रोक्रियोट में coupled होता है coupled मतलब दोनों ही साथ में चलता है ऐसा देखा गया है कि यह दोनों चीज़ें simultaneous ली चलती है प्रोक्रियोट में कौन transcription और translation लेकिन यूक्रियोट के अंदर पहले transcription होता है बिल्कुल फिर transcription के बार आप लोग क्या करोगे post transcription modification जिसे अपन कहते है splicing हाँ और फिर last में कौन होता है translation तो अपनी body में यह चीज़े coupled form में नहीं चलती है याद रखिएगा DNA replication अपनी body में nucleus में होता है transcription nucleus में होता है splicing भी nucleus में होती फिर nuclear pore से कौन बहार निकलता है mRNA और वो cytoplasm में जाके मतलब इंतजार करेगा TRN का और आईबोजोम का ताकि वो क्या start कर सेके आपके पास वोई protein synthesis क्या start कर सेके चीकू protein synthesis और सबसे मिलदार चीज मैं भूल रहा था कि आपके पास होती है देखो जैसे u-caroids है u-caroids के अंदर splicing होती है हाँ सर होती है RNA जब बनेगा तो आपके पास introns exons दोनों बनेगे हाँ तो introns वाले जो parts है उन्हें अपन हटा देते है बाए process splicing तो ऐसी जीन्स जहां मिलती है जहां कि splicing की ज़रुवत होती उसको बोलते है splicing मेला split jeans और pro-caroids जो होते है उनके अंदर splicing नहीं होती क्योंकि वहाँ jeans कौन सी मिलती है non split jeans इसी को NCD के लिखती है इन introns का मिलना कहीं न कहीं बताता है कि अपन लोग सब लोग मैं अपना जो evolution होगा दीदीर RNA से हुआ है क्यों RNA से हुआ है वहाँ NCD लिखती है reminiscent of antiquity मैं लग बचा हुआ आपके पास जो RK bacteria होते है कुछ RK vectors के अंदर अपन को दिखता है कि splicing होती है मतलब हाँ इंट्रोंस को हटा आ जाता है तो हम ऐसा मान जाते है कि अपन सब लोग पुराने पहले पूरवज अपने क्याते बंदर अब बंदर नहीं Bacteria's के ही origin है धीरे धीरे Bacteria's से ही originate हुए है अब जो नीट में आप से सवाल पूछा जाएगा न कि प्रो करोड के अंदर भी transcription होता है हाँ सर और यू करोड के अंदर भी होता है बिलकुल होता है और उसी से आपके पास mRNA, tRNA और RNA बन जाता है लेकिन अगर अगर अपन अपनी बॉड़ी की बात करें तो आपने पास तीन होते हैं क्या RNA Polymerase जो RNA Polymerase 1 है जित्ते भी एट वाले आपके पास यूनिट्स हैं Ribosome की वो सब बना देगा मतलब 28S, 5.8S और आपके पास 18S यह कौन बना देता है RNA Polymerase 1 और RNA Polymerase 2 मिडल में आता है मैं बनाता है 1, 2, 3 के 2 मिडल में आ रहा है तो यह बनाता है mRNA चीको कौन सा RNA बनाएगा? mRNA और जो लास्ट में आता है RNA Polymerase 3 जिसको अपन 3 कह सकते हैं 3 तो यह tRNA बनाता है concept of genes की अच्छाँ दो तरीकी की चीज़े होती है एक होता सिस्ट्रोन एक होता है gene मतलब सर याद करिए अभी मैंने बात करी दी transcription bubble की transcription bubble में आप देखिए transcription पहले होता promoter फिर होता structural gene और last कौन होता terminator मैंने आप से बोला था जो structural genes है उन्हें अपन रीट करेंगे और क्या बना देंगे नया MRN हाँ या ना हाँ सर बोला थो था तो जो promoter और terminator है क्या ये genes हैं बिल्कुल सर genes है इनको अपन regulator genes के सकते हैं क्यों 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 इनके पास sigma complex और row factor होता है regulation कराने के लिए कब initiate करना है करना है लेकिन main मकसद किसका है structural gene का तो वो gene जो protein synthesis कराती है protein बनाती है उसे अपन कहते है systron और वो gene जो protein synthesis बाट नहीं करती लेकिन regulate करती है उसे कहते है regulator gene अब आप से पूछा कह जाएगा क्या सब genes systron होती है नहीं सिर्फ structural genes systron होती है हाँ सरबात तो सही है जिसका transcription और translation उसे अपन कहा कहते है systron और normally जो आपके पास genes है उन्हें अपन genes कह सकते है तो promoter terminator क्या है normal genes और structural genes जो होती है उन्हें अपन प्यार से कहा कहते है systron तो एक line आप से पूछी जाएगी all cistrons are genes क्या जित्ते भी cistrons है सब genes होते है हाँ बात सही है लेकिन जित्ते भी genes है वो आपके पास cistrons नहीं होते यह याद रखना मेरे भाई याद रखना याद से splicing होगई split genes होगई अब last चीज जो आपके पास बचेगी वो है genetic code चलो इसको भी सुन लो genetic code अब genetic code फिर last lecture में पान ट्रांसलेशन हो यह सर्फ फुर्द दूसी चीज़ें में रिटा देंगे अब genetic code एक scientist है जिनका नाम था George Gamow कौन थे? गवार नहीं George Gamow बहुत समझदार scientist है उन्होंने बोला कि भाई साब आपकी बोडी में होते है genetic code कौन होते है genetic code अरे सर ये code code क्या करे है genetic code देखो ध्यान से सुनना आपने DNA से बनाया RNA हाऊ सर MRNA बना लिया उसकी splicing करा दी हाऊ आपके पास mature RNA बन गया nuclear pore से आपने बाहर बुला लिया साइटोप्लाजम में MRNA की उपर होते है codons क्या होते है codons मतलब information होती है कि आपको क्या उनसा protein बनाना है ठीक है सर अब इसको read करने के लिए मुझे TRNA चाहिए तो MRNA की उपर codons को read करने के लिए TRNA आएगा तो इन्होंने बताए कि जनेटिक कोड होते है अब पताज कैसे चले जनेटिक कोड ट्रिपलेट है डबलेट है या सिंगलेट है समझ रहो तो उसको decifer कैसे किया जाए अच्छा कौन कौन मतलब कौन सा codon किस हमाइसट को code करता है तो उसके लिए उन्होंने दिमाग लगाया बोला कि भाई साब देखो आपके पास कित्ते हमाइसट होते है 20 तो अगर 20 हमाइसट है और अगर codon को मैं single लूँ जैसे AUG लिखा है तो मैं सिर्फ A वाले को लूँ तो आपके पास सिर्फ 20 codon चाहिए जैनेटिक कोड जो होते है वो triplet होते है क्यों triplet होते हैं क्यों के पास total nucleotides होते हैं एडिनीन, थाइमीन, guanyan, cytocin हाँ सर बिलकुल और RNA में एडिनी, neurasyl, guanyan, cytocin और total amazard आपको कित्ते कोड कनने है 20 तो अगर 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 आपन 4 की power 3 करेंगे तो आपके पास कितना आएगा सर 4 की पावर 364 आएगा 64 कोड़ोंस आपके पास लगते हैं 20 हमाइसर को कोड़ करने के लिए अब इन्होंने कह दिया जो बात अच्छा लेकिन इनकी बात नहीं मानने थे लोग बाग उन्होंने बोला भाईसर बगर तो मैंसा कह रहा हूँ कि आपके पास 64 कोड़ोंस होते हैं जो कोड़ करते हैं 20 हमाइसर को तो ऐसा कैसे हो सकता है सर आपको सोचो एक ताले को खोलने के लिए इसे साफ से चाबी तो बहुत सारी हो गई मतलब अरे एक हमाइसर कोड़ करने के लिए क्या बहुत सारे कोड़ोंस हुए या नहीं हुए हाँ बात तो सभी कह रहा है और फिर उन्होंने बोल भी दिया कि तीन भाईसर आप होते हैं नौनसेंस कोड़ों जिन आपन स्टॉपिंग कोड़ों कह रहते हैं यू ए ए जिसे पन प्यार से कहते हैं यू आ यू ए जी जिसे पन प्यार से कहते हैं यू आग और लास्ट आपके पास कोने यू जी है जिसे पन प्यार से बोलते हैं यू गा तो यू आ यू आग यू गा ये सब स्टॉपिंग कोड़ोंस हो जाते हैं वहला उन्होंने क्या दिया लेकिन उनकी बात को फिर धीरे-धीरे माना भी गया कि उन्होंने बोला कि आपके पास जी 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 जाओ सुनी है कुछ साइंटिस्ट है जिसे पहले आपने आपने पड़ा जॉर्ज गमाउ इनका 2020 में सवाल पूछा गया था कि जॉर्ज गमाउ को मेलब जेनेटिक कोड की टम कि इसने दी ती की जेनेटिक को ट्रिपलेट के एक ट्रिपलेट किसने बताया था जॉर्ज गमाउ फिर एक scientist है जिनको बोलते है निरेंबर्ग क्या बोलते है निरेंबर्ग इन्होंने cell free synthesis कर दिया था protein का अच्छा अलब बिना cell के in vitro lab के अंदर protein synthesis कर दिया फिर एक scientist है हर्गोबिन सिंग खुराना हर्गोबिन सिंग खुराना जी जी जो थे इन्होंने वाइसाब copolymer और homopolymer बना दिये सेम सेम आपके पास अगर nucleotide है तो homopolymer different हो गए तो copolymer फिर लास्ट है सिवरोक्वा यह scientist है सिवरोक्वा इन्ही के नाम पर इनकी enzyme का नाम पढ़ा सिवरोक्वा enzyme यह ऐसी enzyme है जिसे template के आवा सकता ही नहीं अच्छा अभी अपने याद करो DNA से RNA बनाया तो एक 3-5-dation को अपने बुलाद template strength हाँ हम क्या कर रहे हैं इसमें enzyme में test tube ले रहे हैं nucleotide ड बात कर दी अब जो salient feature silent feature जो होते है genetic code के पहली चीज क्या genetic code triplet है डबलेट से triplet आपके पास 64 codes होते हैं जिसमें 61 code आपके काम के हैं तीन है nonsense code on you are you are you got याद रखिएगा अच्छा genetic code universal होते हैं non universal सर माना जाता है कि universal होते हैं कुछ exception होता है जिससे mitochondria protozova वह genetic जिसके वैसे genetic engineering पॉसिबल है कुछ ऐसा कह देते हैं अच्छा फिर genetic code comma less होते हैं comma free मालब सर उसमें कोई punctuation mark नहीं होता है अपने लोग अगर read कर रहा है हमारेने को तो directly मालब पूरे तरीके से read करेंगे जैने की एक base pair छोड़ दिया फिर genetic code के अंदर एक खास property मिलती जिसको आपने बोलते ह के लिए आपके पास एक से दादा क्या हो सकते हैं चीकू code जैसे आपने glycine का नाम सुना है बिलकुल उसमें चार codes होते हैं उसको code करने के लिए GGG, GGC, GGU, GGA अच्छा और याद रखिएगा normally जो सबसे पहला code on होता है MRNA पर वो AUG होता है कौन होता है चीकू AUG और यह किसक code करता है? Tryptophan किसको code करेगा चीकू? Tryptophan और UUU, only you, I love you, वो किसको code करता है? Phenylalanine को फिर उसके बाद बोलता है कि genetic code जो है unambiguous है ambiguous मतलब कोई confusion नहीं होता आपके जैसे अगर AUG आया तो methionine नहीं आएगा कोई doubt teach नहीं है अच्छा और AUG हमेशा starting code on रहेगा बिलकुल रहे किसको code करता है? वो कौन था? UUU, याद रखिएगा, code on universal होते हैं, कुछ exception होते हैं, जिसे mitochondrial DNA of mammals and yeast, उसमें महलब क्या होता? कुछ नहीं है, जिसे अगर तुम सुनना चाहो, वैसे अगर आ गया सवाल तो बहुत बढ़िया, जो UGA होता है, वो code करता है tryptophan को, अब हम जानत UGA कि stopping codon है, लेकिन mitochondrial DNA of mammals and yeast की body में, यह जो UGA है, वो code कर देता है tryptophan को, otherwise it is stopping codon, तो कुछ exception है, एक ही जगे exception है, और जगे कहीं है, exception आपको नहीं मिलता, अच्छा, फिर इसके बाद आपन देखेंगे mutation and genetic code, तो वो आपन अगले lecture में देखते हैं, को कि वैसी video लंबा हो कि आए, तो में लोग बुझे ही काओगे, पढ़ाता लिखाता कुछ है नहीं, आप से एक सी जाओर, आपके साथ ऐसा होता है क्या, कि आप से लोग बाद कहते हैं, आप बहुत खूब रहत हो, यह सा फाल तू चीज़े हैं, आप समझ रहो यह गलत family आमत पालना, अगर कभी जे मिसकंसम्प्शन नहीं पालने हैं, समझ गए, यह नहीं समझे, चलो, मेलते हैं आपन, तब तक पढ़ाई करो, मस्ती से, all the very very best